हेलो चैंस, इस फॉर्मूला ट्रिक में मैं आपको समझाने जा रहा हूँ कि टिक्नोमेट्रिक के रैसी प्रोकल आइडेंटिटीस फॉर्मूला कैसे बनाते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं चैंस, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे पास यहाँ पर एक हेक्सागन है, और मैंने सेम वैल्यू दुबारा पुठ किया है, जैसे 10 इस प्रोकल को नाम दिया है, जैसे आप इस पॉइंट को देखेंगे, 10 पर जब हम खड़े हैं, तो इसकी अपोजिट वैल्यू क्या है, कॉट है, तो क्या हम 10 को ऐसे लिख सकते हैं, 10 is equal to 1 upon cot cookie, 10 की जो अपोजिट साइट वैल्यू है, वो इसकी रैसी प्रोकल है, ठीक है, तो क्या अब अब जब कॉट पर खड़े हैं, तो 10 भी इसकी रैसी प्रोकल वैल्यू है, अफ्कोस है, तो हम पॉट को भी लिख सकते हैं, cot is equal to 1 upon 10, तो दोनों एक दूसरे की रैसी प्रोकल वैल्यू है, अब आईए साइन पर, तो साइन का अपोजिट क्या आ रहा है यहाँ पर, अगर इन दोनों पॉइंट को मिला दें, तो इसका पॉइंट यह मिलता है, कॉसेक, तो हम लिख सकते हैं, साइन की जो रैसी प्रोक वैल्यू साइन है, तो इसी तरह से कॉसेक की वैल्यू बन जाती है, 1 upon साइन, आई होब कि आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा, अब नेक्स पाइट पर चलते हैं, अब हम चलते हैं कॉस पर, तो कॉस की अपोजिट साइट कौन सी है, सेक आती है, तो क्या हम लिख सकते हैं सेक का अपोजिट आ जाता है, तो क्या सेक का जो अपोजिट वैल्यू है, वो वन अपोजिट लिख सकते हैं, अफ्कोर्स, तो आप यहाँ पर आप देख रहे हैं, कि यह जो छे पॉइंट हैं, यह सारे के सारे एक दूसरे के रैसी प्रोकल्स हैं, और आपको क्लॉक वाइड डिरेक्शन में चलना है, तो हमने यहां से 10 से शुरू किया, साइन, कॉस, 10, कॉस, और सेक आ गया, तो आपने देख रहे हैं, कि यहां पर हमने 3-3 वैल्यूस को ड्राइब कर लिया है, और यह तीनों जो है टिग्नोमेट्रिक रैसी प्रोकल आइ जैसे सबसे पहले हम 10 is equal to 1 upon cot है, अगर यहां पर हम cot को अपने left hand side में ले जाएं, तो क्या होगा, तो यहां पर cot division में है, तो उदर जाकर cot multiplication में हो जाएगा, तो 10 multiplied by cot is equal to 1 value आएगी, तो चैंस एक और निया formula बन गया हमारे पर, अब यहां से अगर हम 10 को इदर ले जाएं, तो भी हमारा 10 multiplied by cot 1 ही आएगा, तो यह भी एक value ही, मगर इस से क्या हम कोई और values भी निकाल सकते हैं, अफोस, अगर हम 10 को उदर ले जाएं, तो cot is equal to 1 upon 10 आजाएगा, जैसे कि हमारे पास यहां पर आए हुआ हुआ है, अब इसी तरह से हम cossack को अगले व्यार फाल में ले ज तो एक नया formula बन गया, अब इसी तरह से, इस formula में अगर sec को मितर ले जाएं तो, तो यह आजाएगा, cos multiplied by sec is equal to 1, तो chance इन formula से हमने 3 नए formula और बना लिए हैं, झाल झाल